ग्यान ते आन किश कर्म ना जाना ना हे न निर्मड करनी साथ संगत के अंचल लावो दिखमो नदी जाए तरनी जन के चरनों वस हैं मेरे ही अरे सांग पुनिता देही जान की तूर देहो किरपा निद नानक कै सोख एही परम सनमान योग दीन दुनी दे मालक शब्द सरूप तन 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 वस हैं मेरे ही जान की तूर देहो किरपा निद नानक कै सोख एही परम सनमान योग दीन दुनी दे मालक शब्द सरूप तन तन गुरु गरन साहिब सत गुरु सचे पाधिशादे सजे हुए पावं दरबार दियां हाजरियां पर रही गुरु स्वारी साथ संगत जीयो अकाल पर खुआही गुरु जी ने अपार बक्षिश किर्पा कीती है गुरु महराई दे पावं दरबार विच सज के बड़े प्रेम बड़ी कागरता सहताब जी ने गुरु महराई दे अमरत मई पावं बाणी दे शब्द कीरतन सदकार योग पाईसा पाई मक्तियार सिंग जी तेना दे समू जथे पासों शर्वन कीते हन आज दे ए विशेश गुर्मत दिवान 6 जून 1984 दे कलू कारे दी यादन समर्पत हन सद्गरु सचे पाथशा महराज दी मुबारक बाणी गुर्मत विचार नाड आपां सांज बनावन दा यतन करना है आओ सब तों पहला दस मेश जी दी बख्शी होई मुबारक फते बुलांद आवाज विच संजी करिये आखो जी वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फत्ध जदों आपां सिख इतिहास नू पढ़ दे हाँ 6 जून 1984 पहला में सिख पंत दे इतिहास वेच कलू का रियांदा जिक्र मिलदा है मई दे महीने वेच सतारां सो छ्याडी इस्वी दे वेच एक कलू का रावापरिया कानुमान दे छामब वेच जिस वेच मुक्रोड लहौर दे गुवर्नर दा सी अति लहौर दियां फाउजां दा कमांडर इन चीफ लख पत्राए सिदे रूप वेच आपनी फाउज मुलखईये दे नाड सिखां दा दमन करन वास्ते स कलू का रिया दे वेच पूरी वाल आ रिया सी हजारां सिखां दी शहादत दे शोटे कलू कारे वेच होई इसनो छोटा कलू कारा कहके याद कीता जानदा है इस तो बाद सतारां सो बाठ हीस्वी दा साल चड़या फरवरी दा महीना अहमद शाब दाली जिसनो दुरानी मी क्या जानदा है आपनी फोई दे नाड मारो मार करदा सिखां दा दमन करन वास्ते चड़े आ रहा सी कई किलो मीटरां दे वेच लगातार सिख एक कीरा बना के अबदाली दी फोज नाड भी लड़ रहा सं आपने जथे दे नाड बचयां बज़रगां ते आउरतां दा सुरख्या दे पकों ख्याल रखदें होयां लगातार सफर भी कर रहा सं तारीख दाना ने वकरी वकरी गिंटी लिखी ये तकरीबन वी हजारतों वद एके देन वेच बचयां तो लए बज़रगां तक सिखां दी शहादत इस कलू कारे दे वेच होई ये सनू वड़ा कलू कारा आख्या जान दे इस तो बाद कुछ विदवाना ने उननी सो संताली दी पार्टीशन जेस वेच पारत ते पाकिस्तान दो मुल्क जिनादियां सरहदां काएं मुहियां इस वेच वी सबतों वाद नुकसान दो स्टेटां दा होया और सबतों वदेरे नुकसान चलनवाडी जड़ी तरती और पंजाब दी तरत है बंगाल ते पंजाब दो स्टेटां दा सबतों वाद नुकसान होया है पर एस पार्टीशन तो बाद बंगालियां ने ते अपना बनदा सरदा हिसा लेके अपना मुल्क भी वखरा ले लेया पर सबतों वाद मार जिड़ी इस कलू कारे देवेच ते एस कलू कारे तो बाद तकरीबन पंजाब और खास ताउरते सिखाने चलिया अपने वड़े वड़े मुरबे जमीना दे शड़ के कुछ एकड़ा ताक महदूद हो जानवाले पंजाब दे सिख किसान जिना ने पसीना वहा वहा के खून डोल डोल के रातां दे उन नींदरे चाग चाग के बारां वसाईया सन ते जमीना दे उते राज कर दे सन उननों आके कखा दियां कुलियां दे विच देन कटने पैसा अईसा बहुत कुज है जिड़ा वाप रहा ये सुननी सो संतारी दी तबाही नूमी कलू का रहा कहके फिदवाना ने बियान कीता है ती याद कीता जाना है इस तो बाद आउंदा है जिस कलू का रहे दी याद वे चापां सारे जुड़ बैठे हां शे जून उननी सो चरासी दा कलू का रहा आज तो तकरीबन छटी साल पहला वाप रहा इस ने कुछ साड़े को लेखे भी कड़े एस कलू का रहे ने सानू कुछ नमा सोचनली मजबूर भी कीता एस कलू का रहे ने सानू साड़े अंदर दी ते साड़े बाहर दी दों पकां दी तस्वीर भी बड़ी साफ करके वखाई कि यसी कार पकों कि थे खड़े हैं ते बाहर पकों कि थे खड़े हैं ये ठीक है कि जदों कोई भी ऐसी कटना इतिहास विच वापर दी है कलू का रहे दा अर्थ ही तबाई हुन दा है मैं थोड़ा ज़्या जिक्र कर दें कलू कारा शब्द जिड़ है एस सिखां दी आपनी सब्यता दा इजाद कीता होया शब्द है और एस शब्द अठारवी सदीदे सिखाने कड़े मैं आप सबना नू बेंती करांगा आज काल दा दावर पड़े हैं लेकियां दा दावर है आप विचों तक्रीबन सारे गुर्म की पंजाबी पढ़ना जान देओ तो आड़े बचे गुर्म की जान देने जे नहीं जान दे ते उना नू सिखांदा यतन करो ते जे एदों मी गाल हथों खिसक गई है ते उना नू कटो काट अंग्रेजी देवे चठारवी सदीदा इतियास जरूर पढ़न ला देओ यह मैं बेंती इसकर के कर रहे हैं के जिन्लाचे रसी आपने बाबेयां ते आपने यां बज़र्गां दी कालना नू ते उना दे सिख नू इतियास दे पन्यां तो नहीं पढ़ांगे सानु पता नहीं लगे गासी काउन हां साड़ा पिशोकड की है तसी इतियास दे किस मोड उते खड़े है कलगी तर स्वामी दे जोती जोत समाउन तो बाद बाबा बन्दा सिंग बहादर दियां महिमा चलियां खालसा राज सथापत होया बाबा जी दी सात सौ चाड़ी सिखां समेथ शहादत होई दिली दे विच इस तो बाद एक लम्मा दोर तकरीबन एक सदी जड़ी है सिखां दे खून नाड़ पंजाब दी तरती रंगी दी जान दी रही अठारमी सदी दी तारीख तो अनो दास दी है पी तकलीफ नो दोख नो किवें बरदास्त करना है वो तो अनो दास दी है कि गुर्बानी नो आपने जीवन वे चिम्पलीमेंट केमे करना है ये तारीख तो अनो दास दिया भी चार शुफिरा भी तो अड़ा दुश्मन हो जाए ते अपनी सुर्त नो गुरू दे अकीदे नाड जोड के गुरू दे अकीदा रखके अपनी सुर्त नो पाक ते पवितर के में रखना है ए तारीख तो अनु दस्दी है भी तो अड़ियां तबाईयां दे वेच भी तो अड़ि सुर दे वेचों गुरू दा प्रेम ते प्रमेशर दे पाने दी गल दा वजद मुकडा नी चाही दा मैं इस करके तो अनु बेंती कीती है भी इस तारीख नु जरूर पढ़ो आपना टुटमेटां किनल पढ़ दे है ठीक है तो पढ़ दे भी असी मुआफ करना एक एमे है पि कोई कान रास होवे ते जबान रास होवे एमे असी ते आस नु पढ़ना शुरू कर ले ये तारीख तो अनु दस्दी है पि जिस वेड़े खान लई कुजना होवे ते खाल दी है पि जे कार किसे सेख़ दी लात कटी जाए ते उनु लंगडा नहीं आखिया जानदा नु सुचाला क्या जानदा है ये तारीख तो अनु दस्दी है पि जे खान वास ते छोलें दी एक मोठगी मुएसर ते उक लबद होवे अवेले बाल होवे ते उसनु छोले नही उसनु बदाम क्या जानदा है ये साड़ी तकलीफां दी डिक्शनरी है चेते चरखे हो ये साड़ी दुखां दे वेच किरियां होयां दी मान सकता दे वेचों चड़ दी कला दे निकले होई लफज ने जेड़े साड़े बज़र्गां ने आप इजाद कीते सनु ते जेड असी तो अड़े नाड़ां जे मैं होर नकमे नु जगीरां दे सकता ते इस मार्शल कौम नु जगीरां क्यों नी दे सकता पर खालसे ने आखिया नहीं तेरी तेग ने साड़े बचेयां दी रात डोली है ते पंजाब दी तरतनु सिखां तो मुकाउन दा तहया कीता है अंदर दे डर अंदर दे खौफ काफूर हो गए खालसे दे समने ये इस करके तारीख पढ़नी है कलू कारा शब्द भी एस दौर दी इजाद प्रोड़क्शन है जिड़ा खालसा जी ने वरते है केस संदर्ब विच वरते है जिते जानी ते माली तबाई हो जाए उस तबा बसे तबाही शब्द है तते एक पासे कलू करा शब्द दूमा सब्दाणा अपने सुर्थ वेच तोल के वेखो अपनी सोच दी तकडी दे ला तो अन्धिक अलाच खड़ते केडा शब्द तो आड़ी सुर्थुनों स्टेबल कर दाए नेश्या तुसी निरना कर लाँगे पी तबाई शब्द मयूस कर दाए अंदर नो खोप हो गए तबाई शब्द साड़े अंदर टेंदी कला दी पावना पैदा कर दाए ते कलू कारा साड़ी सुर्थ नो स्टेबल कर देंदा पी बहुत कोज तबाव होनतों बाद भी जिमें कोज ना होया हो गए इस तरह अंदे पाव साड़े अंदर पैदा कर दा मैं जदो एस पाखनों विचार दा ते मैं सोच दा हाँ आज दे योग विच जिते असी निकियां निकियां मुश्कलां विच किरके भी काउंसलिंग लेंड जान दे आते या दालतां दे दर्वाजियां ताक अपने रिष्टेयां नो ले जानने हा कि साचमोची असी अगाँ वदू हो गया कि असी बहुत पिछे ता नहीं चले गया कि थी ओठारवी सदी वेच जंगलां वेच पढ़कन वाले साथे बज़ुर्ग जिनना नो जिन्दगी दी खुशी दे अर्थ समझवेच आगाए जिनना नो चड़दी कला दे अर्थ समझवेच आगाए जिनानों कॉंसलिंग केवल ते केवल साथगरू दी शर्ण विचों उपलब्द ते प्रापत होई जिनाने बाणी दे रांग वे चरतियां होया जीवन दे अनांददान पव कर लिया उनने आइस पंक्तरी वे अपनी जिनदगी दे विचों रूप मान करके संसारूं दस्या दोखना ही सब सख ही है रे एक है एकी नेता है बुराना ही सब पला ही है हार नहीं सब जिता है पदार था, खत्म हो जाना हार नहीं होँ दी जे तुसी मानदे नहीं था, चेते च रख ज़ु हो यि gerçekten सामराज पैदा होए ते खत्म हो गए शाड़े छे, सौ साल उस्मानिया सल्टनत रही है मेट गई ना अखर खत्म हो गई ना अखर किना समा मंगोलियां दी सालतनत रही मिट गई ना अखर सारी दुनिया ते ब्रिटिश राज रहा सिमट गया ना अखर मुगल अमपाई रेड़ा वड़ा सी तबाह हो गया ना अखर ते साधे गुरू ने ता सानुए सिखाद रता है बाणी दे विचे राजे रियत सिकदार कोई ना रैसियो हट पटन बाजार हुकमी टैसियो गुरू साम महराज ने जीवन दा कुदरत वेचवापर दे साच़दा किड़ा वड़ा निचोड तो अटे सामने रख रहता है सद्कुरू ने आखिया पदार्थ ठीक है तकलीफ देंदा है जदो तो अटे नेड़दा किसे चीज नल बन दी है ति वो चीज जदो तो अटे हत्वों जहन दी है ति तकलीफ देंदी है पर इस तकलीफ जुगा वेच पसरी होई नहीं होनी चाहिए एक उधारन तो आड़े सामने रख रहा हलां कि ओ कौम साड़े तो बड़ी बड़ी तरकी वेचाए पर इसलाम दे वेचना तो एक जगा ते वेख्या जानदा है भी जिस वेडियो आपने शहीदानों याद कर देने च्छातियां पिट देने गल्लां पिट देने रून देने कुरलां देने ते वो मरसिय भी पढ़ देने रो रो के उना दे गीत गूंगे साड़े वेच पावुकता ता है शहीदानों लेके इस वेच कोई दोर आए ने पर साड़े ये ट्रेंड नहीं इनियां तबाईयां चो गुजर जान तो बाद भी वड़े कलू का रे दी मैं एक कटना तो आटेनार सांजी करदा सतारां सो बाठीस्वी वेच वापरिया वड़ा कलू का रा एमद शाद दुरानी दे लाड़े इस कलू का रे ते वापरन तो बाद जदों अब दाली दी फाज मुड़ गई सिखाने आपने शहीदानों कोँ आदे वेचों कटेयां कीता खिलरे होई उना दी लाशां दूरां दूरां तो लिया के चिखाचनियां गईयां ते उना दे उस जगह दे उते फिर ससकार कीते गई इस कटना तो बाद जिस वेचे शहीदान दीयां दे समभाड के ते बचे खुचे सिखाने आपस वेचे कट कीता वो भी बचे खोचे वड़े फटे होए सन जो कपड़ा कोड़ सी उना नाड़ा अपने फट बन ले कोई एक अदा जिरा कोड़ सी देशी टांग सन सारे तुसी अंदाजा ला सकदे हूँ भी जखमियां दी हालत की होएगी ते लड़ लड़के ठाकके चूर हो चुकियां दी हालत की होएगी ते फिर लाशां भी कठियां करने आपईयां ते उना दे ससकार भी करने पई इस तबाई दे मनजर दे वेच उना दी मनो दशा की होएगी पर कमाल दी खेड़े है इस मगरों जड़ा कठो या इससे वकती कोई मीन्याबाद नहीं इससे वकती बचे खुचे सिख शिखनियां बचे जोवी उते अवेलेबल लोग सान उना ने चड़ दी कला दी अरदास की ती उससी कठ दे विचो एक सिख ने उना सारे आंदे समने खलो के होंसला ते तीरज दिन्देयां किया नहांग सिंग बोक सो कहयो दीनो सकल सुनाए तात खाल सो सो पयो गयो सो खोट गवायो इस दा पापता की है पी सुने आरा जिस वेले सोने नो कुठाडी चपा के आगते राखदा है ते सोना उस कुठाडी चपाज रहे दर असल उदों दा खोट सारे होंगा ते कोई आखे भी एन्नी मैंगी ताहत नो सुने आरा आगदे उते तपा रहे है सारे है ते जेड़ा इस गालनों समई रहे हो आखे गा नहीं इस सोने नो सार नहीं रहे जियों जों आखे दे उते तपे गाए शोद दे कंचन होंदा जाएगा दुख जीवन नो पकेरियां करदें देने चेतेच रखे जिस बंदे ने जिन्दगी चे पोख नहीं ना वेखी उन्नों रजण दा स्वाद भी नहीं होंदा जिस बंदे ने जिन्दगी चे विशोड़ा नहीं ना चले आ मिलापदी हसरत भी हो दे अंदर पैदा नहीं बाबा फरीज साब ने बिरे नो सुल्तान के वाकिया कदे इस ता अर्थ पढ़के वेखी है साथगरू गुरू नानक महराज ने दोखदारू शब्द क्यों वरते हैं दोखदारू है दोखदारू सुख रोग पहा जान सुख ताम ना होई कुज इन्न पक्छां दे गेरे अर्थ ने आपने गुरू गरण साब जिदा जिदा अकीदा है जो विशवाश है कौमा भी ऐसे तरह पड़ी जिन्दगी चे विछोड़े भी हंडा हुदियाने बड़े महान महान लोकां दे विछोड़े जदो कौमा दे विचों पइंदेने तिक पुबा निकल जाने यान बड़े वड़ियां वड़ियां तरास दियां जदो कौमा देते आस वेच, कौमा दे सफर, कौमा दे जीवन वेच वापर दिया है तो एक वार इमें लगदा है पी जे में सत्र वेश गए होने साड़े निजी जीवन वहां की कौमा दे जीवन में होन देने कौमा में देख दियां ने, कौमा में ओठ दियां ने, कौमा में क्रोध बेचाउं दियां ने, कौमा में महबबत मान दियां ने, कौमा चभी कलेश पहिंदा है, कौमा चभी काठ हुंदे ने, आखर साड़े वर गा, साड़े निजी जीवन वर गई ते कौम आदा जीवन होंदा है बंदे बंदा एक एक बंदा रड़के ते कौम बंदी है जिनने यसी बैठेयां जैसी टेंदी कलाच हो जामागे ते कौम टेंदी कलाच हो जाएगी ये ता साड़े ते निर्बर करदा है जैसी चड़दी कला विच रहांगे कौम चड़दी कला चो जाएगे एक एक बंदा राल केई ता कौम नो सिरजदा है कौम नो बनाओदा है कौम कोई हवाच खलोती हो यह चीज़ते नहीं ना हुंदी हज साड़ा सुबहा पता की बन गया सी आपने नेज़दा दूशन मी स्मुचे कौम दे उते मर्दी कौम दा बुरा हाल पहलो तू आपना ते वेखर तेरी उते डपेंड करदा है तू एक आंग है तू एक हिसा है पुराने से खेवे नहीं सान सोच दे वो आपने आपने पंथ कहें दे सान वो पंथ दा हिसा अपने आपने मान दे सान एक शोटी जी कटना तो आड़े सामने रख़दा भी उनना दा सोचन दा ठांगते साड़े सोचन दे ठांगते किना गैप किना फर्क पहे गया मुद की फेरू शेर ए लड़ाईयां सान तुसी कदे एंगलो सिक वार दी स्टी पढ़के वे को काड़े दा रुग पर रहा जान दा है भी साड़े फाज बिलको अंगरेजां दे कैमपां ताक पहुँच जान दी रही ते साड़े गदार लीडर पशान उतर पहीं दे रहे इसे करके शाह मुहमद ने कीरने दे रूप वेचे बैंत लिखिया सी शाह मुहमदा एक सरकार बाजों फ़जां जेत के अंतनु हारियां वदाए बैंत समुचा पढ़न वाड़े उन्हें सिखां दी सिख फौई दी जां बाजी दा जिकर करके फ़खीर दे उते आखिया जो हुवे सरकार तामल पावे जिडियां खालसे ने तेगा मारियां उन्हें सारा दरुमदार उस सरकार नों याद कर दाए केड़ी सरकार नों महराजर अन्जीस सिंग नों वाकद एक सरकार बज्जम इदा पाव की सी एक स्योग लीडरतों बाग बाज बिना आहाशर है जितना हाराच बदल जादियाने ते जेतुआ नों कोई संबालन वाड़ा नहीं हुंदा खेर में जिकर कर रहे हैं भी जिस विड़े जंग मुक गई जखमियां दी संबाल हो रही सी और जेड़े स्पूर भी ये ते अंगरेज सिपाईसानों की करदे संब जेड़ा सेख सेख दा भी हुंदा नहीं गोली माता है जा तलवार नालो दी सार अगवड देंग अलाकि जंगा नदा प्रोटोकाल ये हुंदा भी जांग जदों खत्म हो गई जंग बंदी हो गई है उस तो बाद जेड़े जखमी ने पावे उस सेख दा याकरी सांते उन्हों समाड़े आ जागा है क्यों ता जंग मुक गई पर उन्दा निकले कले सिखा नो कतल भी कीता उस जंग जंग दे प्रोटोकाल भी तो ले यसे करके मावरा वरते जांदें दुश्मन बाद करें नहोनी जनेवा दी संदी वेच जेड़ियां गैसां जहरीलियां गैसां वरतन ते पबंदी है साठे दरबार साब दी दूद वेच ताओं भी वरतियां गईया मावी लाश दे कोड़ प्या हुया छोटा जया बचा उननों लतों खड़के जूदे बचे नों लाशां दे ट्राकवेच फ़ुजी सोट देंदा यह आद उनों की समय दे प्रोटोकाल ने जड़े मिटी च रोड़ देते गैसां तुसी इनों की समय देंओ के मुठी पार सिखां दे नाड सरकार नों गुसा नहीं है तो अड़ी कौमियत नाड सरकार नों गुसा से तो अड़े लाख मात पहेद लड़ाकूँआ नाड हो सकदें उनना दे लड़न दे टांग नाड हो सकदें पर की दुनिया दा कोई बंदा सेख लडाकों ते जुजारों दे नाल मत पे द रखने होया वी सरकार दी फौज दी किसे कारवाई नू उचेत ठहरा सकता है जो करतूत होना ने कीती है मसूम बचेयां दे कतल करने पाणी मंगण वालेया नू ठुड़े मारने ते गणां कड़नीया इतों तक नाली दा खून पर या पाणी मी पीन ना देता जाना और तां दी बेपती करनी दरबार साथ दी लुट करनी उतों दी दौलत नू लुटना ते लाई ब्रेरिया नू अग लादेनी होरा नेकां गुर्दवारियां देते हमला करना मित के इनू मित क्या जानदा है एक स्टेट दी एक स्ताकत वारते सतातारी तेहर दी एक खास कौब नू टार्गट करके कीती गई लड़ाई एक खास कौब नू टार्गट करके कीती गई जानगा उसनों गोड़ियां परने ले आके आउन वाड़ियां सदियां तक एस हालत वे चलाया उना पी अख चुक के वेख ना सके तेदे विचे कले बार वाड़े नहीं जो मैं पहला क्या सी न भी एस कलू का रहें ने सानु एक वक्रा इलम की दिता है इनने सानु एवी याद कराया पी साड़े सिराते बैठे हुए साड़े नाम ले हाद आगू किड़े वकाओ जमीर दे बंदें किड़े लानत दे अदकारी ने अज तक भी खैर कदे उनना दे मत्य दे तुसी मावाट नहीं वेखोंगे जून चरासी दे कलू का रहे नू लेके कदे उनना दे चेरें दे उते शिकन दे अदासी नहीं वेखोंगे इड़ा भी किसे दा चिटा खून हो जाए एपेली वार सिखान दा तज़र्बा शायद यते आसवेच होया है इनना मिकिसे कौम दा अगू गरिया हो सकता है एपेली वार इस चीज दा तज़र्बा होया है इसे करके मैं कई वार मैंने कीती है पि शहीद होन वाड़ेयां लई कौम जैजैकार क्यों कर दिया क्यों कि उननों समने खड़े होया जूदेयां दे विचों बहुत दे विचों एक वी जूदी जमीर वाड़ा नजर नहीं आूदा इस करके छती साल पहला अपनी रत डोल जान वाड़ा सिखानों लगया अपने काजनों समर्पते सी ना जो लड़या ते अपना आप कुर्बान भी ते कीता ना उने उदे तेल जाम ते नहीं न लग सकदा भी रान छड़ के पजह है चेते विच रखी है मैं बिंती कर रहा सा पंथ दे अर्थों ना लेकी सान एक मज़र्ग सिपाई जेड़ है न उदे आते चे तलवार है ती वज़े सैकर है तुट में शब्दां चिगल करदा है अंग्रेज सिपाई उदे नालपूर भी है देसी सिपाई सान अंग्रेज तुमांडर उदे को लाया ते उन्हों क्या तलवार रखते तलवार चड़ दे जदो उन्हों ट्रांसलेट करके देसी सिपाई ले आखिया बाबा तलवार रख ले जिन्हाचे तेरे आती तलवार है ऐसी समझांगे तूँ आतम समर्पन नहीं कीता ते हमें मारे आ जाएंगा और जांगत उसी आर गए हूँ उस बाबे दे मूँ तो लफज पता की निकले अजे पंथदा हुकम नहीं ते सार अगते तलवार चली ते बाबा अगले जहाननों कूज कर गया पर उन तलवार नहीं छड़ी आख्या पंथदा हुकम नहीं जो तुसी तारीख दे लफज पढ़ो ते तुसी एरान होँगे भी बाबा केड़े पंथ नो डीक दा से नहीं बाबे दे साहज पंथवास्दा है बाबे ली पंथ चार लीडर नहीं बाबे ली पंथ सपेट है बाबे ली पंथ एक वक्रा वरतार है अज असी चार बंदे जिते खुलोजा नसी किने जिए पंथ है इसे करके ते साड़ा बेड़ा गर को हो रहा है जिड़ा पंथ साड़ी चेतना ते सुर्ट दा हैसा होना चाईधा सी ओ पंथ असी चार बंदेयां तक महदूद कर ले इसकार के उना दिया नजाज भी सानुचा लड़िया पर लिया ये ठार भी सदीदा बरतारा तो आडेनल मैं सांजा कीता है भी उस वक्त वेच पंथ दे सिखा ले की अर्थन दे सान। अज पंथ तड़ा है उदों पंथ सपेट सी हर सेख समीदा सी भी मैं पंथ थां मैं पंथ दा हिसां ते पंथ थां मेरे साहां चेको कड के में लएगा जह तुसी कहनू ना पंथ की जीत अर्दाश पढ़ देओं कदे आपने आपनों स्वाल पुछया करू केड़े पंथ दी जेत मांग देओं कांगरस चे बैठे सिखा दी अकालिया चे बैठे सिखा दी केसे ओर तरइच बैठे नए नहीं नहीं यह थे पंथ दे अर्दत तड़ा नहीं ये थे पंत दे अर्थ हो सपेट है जड़ी गुरू दे राते चलके एक सेखनों दूझे सेखनाड जोड़ दी है तुसी योदी जेत मांग़ दें इससे करके तुसी कहने हो जहां जहां खालसा जी साहिब तहां तहां रच्छिया रियायत है ये तो साथे बड़े महान अकीदे ने कदी असी ये ननुते आनाड पर मुआफ करना असी ते जागदे हो दो जो तो मेरे रगे दा नार दा चोड़ा वे पहली अरदास दा ता मतलबी नहीं उन्दा ना साथे ली कोई खेर मैं बिने कर रहे हैं पि असी च्छती साल परिला एस वापरे का लू का रेनू आप विचों बहुत याने हंडा है वेखे है पर वारक तोरते ये सारा कुछ चले है कुर्बानिया कीतिया तबाईया कराईया ने ये सब कुछ तुसी आप माने है अपनिया खान अड़ व सामने साड़े पहले हो गुजर चुकिया ने एक नाकामी बहुत वड़ी छड़ी है क्यों ना इस तुंद नो दूर करन दा यतन नहीं कीता जिस तरह दा कोई प्रापो गंड़ा करना चाहे करके सामनों गुम्रा कर जाना है अजे वी ओ तुंद जेड़ी है उन्हों हटाउ कोणा बड़ा जूरी है कौम वास्ते गाम दे जागदे लोकां वास्ते ताही असी जमें पहले कलु कारियां दी ओस समुची कार गुजरी नो वेख देयां इसक़़ आरेतों में सडी काँमे इसे तरह अवेर रहे होना शहीदां ते पारूप कारियां नो सदा स्जदा कर द दारी अपना खून डोल के पुगाद है और याद वेच रखी है मायूसी ते उदासी पावियो किसे भी कलू का रहे नाल जोड़ी खास ता और ते जून 84 दे कलू का रहे नाल जेड़ी साथे पले पाई गई है हकूमत वलों ते जेस मायूसी साथे पले पाउन वेच साथे आगूँआ दा बहुत वड़ा योगदान है इसमों जिनाचिर असी अपने दिलाचों नहीं कड़ांगे असी अगे सोच नहीं सकांगे इनों ओस लड़ी देवे ची रखो हकूमत भदली है पर कलू का रहे नाल सकता नहीं बदली अगले समय वे चापां विचार लड़ीनों गेरे तोरंदा यतन करांगे सद्ग्रु महराज हुईया पुला चुकां दी खिमा बक्षन समूँ शहीदानों उना दी कुरबानीनों शहादतनों कोटान कोट सिजदाते परनाम है तो लचुकदी के मादब सेथ फते बलाओ वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फत्फ